Kedarnath or badrinath के बारे में सदियों पहले हुई यह भविष्यवाणी अब हो रही है सच। सदियों पहले बाबा केदार और भगवान बद्री विशाल के बारे में ऋषि मुनियों ने एक भविष्यवाणी की थी, जो आज सच होती दिखाई दे रही है। सामने आ रहा है कि जल्द ही Kedarnath or badrinath मार्ग बंद हो जाएगा और लोग भगवान बद्री के दर्शन नहीं कर पाएंगे। यदि आप भी बाबा केदारनाथ के सच्चे भक्त हैं तो कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखे। वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कहा जाता है कि सतयुग में भगवान ऋषि मुनियों, देवताओं और लोगों को दर्शन देते थे, लेकिन द्वापर युग में भगवान केवल देवता और ऋषि मुनियों को ही दर्शन दिया करते थे। सतयुग से द्वापर तक पाप का स्तर बढ़ता गया, वहीं अब भगवान दर्शन दुर्लभ हो गए हैं। पुराणों में बद्री और केदारनाथ भगवान के रूठने का जिक्र है। कहा जाता है कि कलयुग के पांच हजार साल बीतने पर पाप का साम्राज्य हो जाएगा, जिसका राज इन दो पर्वतों से जुड़ा है। केदार घाटी में दो पहाड़ है, नर और नारायण। कहा जाता है कि ये दोनों ऋषि थे और इनके तप से प्रसन्न होकर ही भगवान बद्रीनाथ और केदारनाथ प्रकट हुए थे। तब से ये दोनों पर्वत के रूप में दोनों धामों को घेरे हुए हैं। मान्यता के अनुसार जिस दिन ये दोनों पर्वत एक साथ आ गए, भगवान भी यहां से चले जाएंगे। लेकिन इसका असर अभी से दिखने लगा है। उत्तराखंड में समय समय पर आने वाली आपदा इस बात का साक्षात प्रमाण है। इस घटना से जुड़ी एक मान्यता यह भी है कि जोशी मठ में जहां शीतकाल में बद्रीनाथ की चल मूर्ति रहती है, वहां भगवान नृसिंह का एक मंदिर है। वहां शालिग्राम शिला में भगवान नृसिंह का एक अद्भुत विग्रह है। इस विग्रह की बाईं भुजा पतली है और समय के साथ यह और भी पतली होती जा रही है। जिस दिन इनकी कलाई टूट जाएगी, उस दिन नर नारायण पर्वत एक हो जाएंगे।